Life insurance चार तरह की होता है पहला होता है term insurance जो बहुत famous आज़ की रेट में जिसको देख़्ो term insurance करवा रहा है दोस्तों term insurance में क्या होता है एक समय के लिए एक term choose करते हैं आप उस term तक पैसे भरते हैं अगर उस term के दौरान कोई mis honeymoon होती है तो पीन ओमिनिकोस का जो इंसूर्ड अबाउंट है वो मिल जाता है और maturity के बाद इसमें कुछ नहीं मिलता इसका जो premium होता है comparatively बहुत बहुत लो होता है दूसरा जो insurance होता है whole life insurance whole life insurance में क्यों होता है इसका premium comparatively थोड़ा higher side में होता है maturity आती है बड़ एक certain age पे आती है या फिर death पे आई मिसातनी के case में तीसरा जो life insurance का टाइप होता होता है दोस्तों वो होता endowment plan इस plan में premium comparatively जो दो आपको मैंने टाइप्स बताए insurance के उससे जादा होता है इसका premium higher side पे होता है मगर इसमें maturity certain होती है कि मिलना ही मिलना है अगर आपने insurance plan लिया है और उसका पूरा अपने term तक पैसा pay कर दिया है तो आपका risk cover भी continue रहता है मिलता है उस period के दरण अगर कुछ होता है और end में maturity भी मिलती है चौथा जो टाइप होता है दोस्तों वो होता है money back plan money back plan होता है दोस्तों हर एक interval पे आपको पैसा आता रहता है चार साल के बाद या पांट साल के बाद पांट पांट साल पर आपको पैसा आएगा आपको पैसा मिलेगा और इसका पैसा आपको एंटर्वल पे कोई इंश्रेंस कंपनी वापस कर रही है तो री इंवेस्ट चोंडे का समय आपको आपको वापस कर दिया फिर चार साल आपने कुछ पैसा दिया उसमें से कुछ पैसा वापस कर दिया इसलिए इसका प्रीम्यूं जो है थोड़ा higher side होता है बाकि इंश्रेंस के टाइप से